एलो दोस्तों आजकी वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपनी जो singing की skill है, जो हम गाते हैं, तो उसके skill कैसे पता करें बहुत दोगों को स्ट्राइट में problem होती है कि हम उस्ट्रू कहांसे करें गाने को, अगर हम शुरू में गाते हैं हमको इसके जानना बहुत ज़रूरी है तो वो हम सीखेंगे इस वीडियो में देखते रहे हैं शिप्समीजिक हर दिन एक नई वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए शिप्समीजिक अकेडमी और दबाएब आइकन ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके नमस्कार दोस्तों आप सभी का इग्वाइफेर से स्वागत है शिप्समीजिक अकेडमी चैनल में इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपनी स्केल जो हमारी सिंगिंग करते हैं उसकी स्केल कैसे पता करें देखे फ्रेंड्स मैं आपको लिखके समझाता हूँ सबसे पहले हम जानते हैं कि अगर मान लेजिए कि यह हमारा घर है ठीक है तो जब एक पोस्ट आती है एक पोस्ट आती है तो उसको अगर मालो सही अड्रस नहीं मिलता है और फिर रिहान ही मिलता है तो उसके एड्जेशन वाली में पूछेगा अब ऐसा तो नहीं है कि उसकी दूसरी है तीसरी के छोड़ के चौटी है पांच में सीखे ऐसा तो नहीं करेंगा हूँ तो इसको बोलते हैं एक रेंज जैसे कि डागे को पता है कि इसके आतपस वाले इसको जानते होंगे comfortable होगा यह आतपस अपनी रेंज में ठीक है तो यही concept आपको music में apply करना है जैसे कि अब देखे जो हमारी सरगम होती है अगर मैं इसको लिखूंग सारी गामा पाधा नीसा देखे फ्रेंट्स यह हमारी सरगम होती है एक octave की बात कर रहे है हम जनरली गाते हैं वह है medium octave मद्दे सब्टक में हम गाते हैं तो skill define करने के लिए हम क्या करते हैं कि हमको कुछ range इधर जाना है इसकी low octave में कुछ range high में जाना है ठीक है तो जितना आप जा पाएंगे अगर comfortable है आपकी range में तो वह skill हम choose करते हैं जैसे कि जैसे माल लेजे अगर मैं style scale करता हूँ अगर मैं अपनी schedule माल लेता हूँ पता कर रहे हैं मेरे को नहीं मालूम कि मेरी skill क्या है तो मैं पता करूँग कि style से मैं कितना low जाता पाता हूँ और जो high वाला सा है उससे कितना high जा पाता हूँ ठीक है तो इसको हम माल रहे हैं एक octave यह हमारा क्या हूँ घर ठीक है यह जो beach वाला है सारे गामा पधनी सा इसमें तो हमको comfortable हो नहीं है लेकिन इसके अलावा हम इस सा के high में कितना जा पाता हूँ इस सा के अब देखिए इस सा के में लो में जाओंगा अगर यह सा मेरा कौन सा है यह वाला सा और यह वाला सा कौन सा है यह वाला सा अब देखिए इस सा के high में जाता हूँ मैं मतर कमफर्टेबल हो पाता हूँ मांके बाद मेरी थोड़ा मतलब जादा जोड़ लगाना पड़ता है तो हम देखे मैं कहां तर कमफर्टेबल हो पारहूँ आसानी से मतलब मेरी आवाज खुल कर आ रही है पातक मेरी आवासे है उसके वाद फोड़ी लो हो गई तो यह मेरी एक रींज हो गई कहां से खातक पाखसे लेकर मां तक छिए है इस पाखसे लेकर इस मां तक यानि कि इस साक देखे में कितना नूट पीछे गा Tech agar इसके में में तीन नोट्स पीछ जा रहा हूं और इसके चलो मा को छोड़के मह पर भी मुझे थोड़ा जोड़ लगाना पड़ रहा है तो मेरी इसके इसके तीन में आगे गया है यहां पर ऑक्टिव कतम होगी थे अपनी बारा सुर कंप्रेट हो गए ते और साथ सुर सर्गम कंप्रे आप समझ रहोंगे बात को तो अब इस साके अकोर्डिंग देखें कि पहला सुरुआ पहला दूसरा तीसरा यानि कि मैं तीन सुर जा पार हूं रायट में तीन सुर में लेफ्ट में जा पार हूं तो एक एप्रॉक्सिमेटली रहन जाती है कि जितना आप लेफ्ट में जा जा सा गजल हो गार में सभार प्रतु है मैं तो सभ मेर द Commerce अटूसरै तो ढरुदे qeuss reflecting कि सीफ़ Allah अब मैं C note को समाल रहा हूँ सारे का मापथ है neIB आब देखी क्योंकि मैं महत तक महत है तो अब इस सार के कोडिंग हो, तो अब गल्ट के महत बहुत ही है है तो अब इपी मैं पहूंचे जा रहा हूं तो मैं इस skill में easily comfortable हूँ इस skill में бол 클ण, i3 में क 다 Zumn ये इस कम्मा हो गया लेकिन मैं गर तक comfortable हूँ आसानी से तो मेरी skill D में भी आसानी से का सकता हूँ C sharp में भी का सकता हूँ C में भी का सकता हूँ जरूरी नहीं कि एक इंसान की एक skill हो काफी skills हो सकती है और हमको सभी skills के बारे में knowledge होनी चाहिए हमको सभी note से सभी skills से बजाना आना चाहिए और अगर कोई हमको गाने के लिए पोलता है कि आप इसके एक खोड़ा down गाई है तो वह आपको समझ में आना चाहिए अब down का क्या चक करें भूब में आपको बताता हूँ देखे कि जब down की बात करेंगे down मतलब फ्रोड़ा नीचे आ रहा है यानि कि इस platform से नीचे यानि कि जब हम गाते हैं तो मोटे वाज होती है उसको मोटे बोलते है जब अब जाता है तो वह frequency होती है मतलब कि पतली की त आपको इसको सही मानना है पहले आप डिसाइड करिए गाय कर देखे जब आप कमफर्टेबल हो तब आप डिसाइड केजिए कि मेरी स्किल क्या है तो ठीक है प्रेंस इस वीडियो में के वले इतना ही और भी मुजिक से जोड़ी बाते सीखने के लिए सब्सक्राब कीजिए और दवाए बेल आइकन ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सकें तब तक के लिए नमस्कार